नाम के फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन कर देना है। यहीं पर कहीं पर भी आपको खाली जगह पे राइट क्लिक करना है और पेस्ट को क्लिक कर देना है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे फोटोशॉप 7.0 के अंतर्गत JPEG cleanup, magic pro, portraiture plugins को कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसका उपयोग कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले फोटोशॉप को ओपन कर लेते हैं। फोटोशॉप को ओपन करने के लिए स्टार्ट बटन को क्लिक करें और सर्च बॉक्स में टाइप करें फोटोशॉप। जैसे आप फोटो ही टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिक उससे मिलता जुलता प्रोग्राम सर्च बॉक्स में डिस्प्ले होने लगता है। जैसा कि अभी आप देखें यहाँ पर हमारे कंप्यूटर में दो फोटोशॉप के वर्जन इंस्टॉल है, एक एडोब फोटोशॉप 7.0 और दूसरा सीसी 2015। तो फिलहाल आज हमें सीखना है एडोब फोटोशॉप 7.0 में प्लगइन्स को कैसे इंस्टॉल करें। तो उसके लिए एडोब फोटोशॉप 7.0 का ये जो नाम दिख रहा है या, या सॉफ्टवेयर जो डिस्प्ले हो रहा है इसे क्लिक करना है। जैसे इसे क्लिक करेंगे तो आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर यह फोटोशॉप ओपन होकर आ जाएगा। अब ये खाली जगह जो आप देख रहे हैं कहीं पर भी डबल क्लिक करें और डबल क्लिक करते ही ओपन का एक विंडो आ जाएगा, जहां पर सबसे पहले आपको अपनी किसी एक फाइल को यहाँ पर इंपोर्ट कर लेनी है। तो मैंने पहले से बॉय नाम का यहाँ पे देखे फाइल पीएचडी में बना कर रखा है, तो इसे सेलेक्ट किया और ओपन को क्लिक कर दिया। जैसे ओपन को क्लिक करेंगे तो यह फाइल यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगी। अभी आप इमेज को ध्यान से देख लें। जब इमेज को ध्यान से देख लें उसके बाद दोस्तों आप फिल्टर में जाएं और फिल्टर में जाने के बाद से एक एक बार यहाँ से थोड़ा सा DG mark, other, noise, blur, artistic, एक एक मेनू को यहाँ पर क्लिक करके आप देख लें कि इसके अंतर्गत कोई ऐसा तो नहीं है जो jpeg clean up या portraiture या magic pro डिस्प्ले हो रहा है। तो इसके अंतर्गत डिफॉल्ट रूप में वो मौजूद नहीं रहता है, सबसे पहले उसे इंस्टॉल करना होता है। तो इंस्टॉल कैसे करना है चलिए वो सीख लेते हैं। तो फिलहाल इसे मिनिमाइज करते हैं, लेकिन इसे करना होगा आपको क्लोज। तो फिलहाल तो मिनिमाइज करके पहले चेक कर लेते हैं कि शायद आपको यह डाउट हो कि फोटोशॉप को ओपन करके रखें फिर इंस्टॉल कर दे तो उसमें ऑटो अटैच हो जाएगा कि नहीं। तो इसके लिए हमने इसे फिलहाल मिनिमाइज करके रखा। अब कहाँ पर वो सॉफ्टवेयर है सबसे पहले उस लोकेशन पर चले चलते हैं। तो माई कंप्यूटर या कंप्यूटर या दिस पीसी या कंप्यूटर के एक्सप्लोरर को आप ओपन कर लें। तो देखें हमने डबल क्लिक किया कंप्यूटर के आइकन को तो एक्सप्लोरर यहाँ पर खुलकर आ गया। अब यहाँ डी ड्राइव के अंदर हमने सॉफ्टवेयर को रखा है, तो सबसे पहले हम उस लोकेशन पर चले चलते हैं। तो देखें यहाँ पे डिस्प्ले एक्शन नाम का फोल्डर, अब इसे डबल क्लिक करते हैं। तो इसके अंदर का देखें हमारे पास प्लगइन्स है eye candy, JPG cleanup, magic pro और portraiture. तो मैं तीन ही प्लगइन्स को इंस्टॉल करना चाहता हूँ, तो इन तीनों प्लगइन्स को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इस पर राइट क्लिक करके कॉपी कर लेना है। तो चलिए हमने इसे कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद फिर से कंप्यूटर को एक्सप्लोर करना है और सी ड्राइव को डबल क्लिक करना है और प्रोग्राम फाइल्स 86 फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करना है। इसके अंतर्गत आपको फोल्डर मिलेगा एडोब, इसे डबल क्लिक करके ओपन करना है और इसके अंतर्गत मिलेगा आपको फोटोशॉप 7.0, इसे डबल क्लिक करके ओपन करना है। इसके अंतर्गत फिर से एक आपको फोल्डर मिलेगा प्लगइन्स, इसे भी डबल क्लिक करके ओपन कर देना है। जैसे इसे ओपन करेंगे तो इसके अंदर भी आपको नौ फोल्डर डिस्प्ले होंगे, जिसमें से फिल्टर्स नाम के फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन कर देना है। चलिए थोड़ा सा मैं इसे बड़ा करके दिखाता हूँ। इसमें जितने भी डिफॉल्ट रूप में प्लगइन्स होते हैं फिल्टर, वो यहाँ पर डिस्प्ले होते हैं। यहीं पर कहीं पर भी आपको खाली जगह पर राइट क्लिक करना है और पेस्ट को क्लिक कर देना है। जैसे आप पेस्ट को क्लिक करेंगे तो डेस्टिनेशन फोल्डर एक्सेस डिनाइड का एक विंडो आएगा, जहां पर आपको कंटिन्यू को क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू को क्लिक करेंगे आपका प्लगइन्स यहाँ पे कॉपी पेस्ट हो जाएगा। कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो कॉपी पेस्ट होते हैं, ठीक उसी तरह JPG clean up, magic pro और portraiture भी कॉपी पेस्ट ही हैं, तो ये इंस्टॉल हो चुके। अब इस फोल्डर को आप क्लोज कीजिए और क्लोज करने के बाद से आप फोटोशॉप को फिर से मैक्सिमाइज कीजिए। मैक्सिमाइज करने के बाद फिल्टर के अंतर्गत जाइए और देखिए इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है। तो दोस्तों एक बार आप इसे क्लोज कीजिए। मैंने बताया था कि फोटोशॉप को तो क्लोज करना ही पड़ेगा, लेकिन हमने एक बार जानबूझकर इसे मिनिमाइज करके आपको रखा ताकि पता लगे कि ये इंस्टॉल होने पर वर्क करता है कि नहीं। तो अब जब दोबारा आप फोटोशॉप को ओपन करेंगे तो देखेंगे उसके अंतर्गत वो आ चुका होगा। तो चलिए एडोब फोटोशॉप 7.0 को क्लिक कर देते हैं और ये हमारा फोटोशॉप 7.0 ओपन हो चुका। अब खाली जगह पर डबल क्लिक करके अपने उस इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं जिस पर हमको JPG clean up, magic pro या portraiture यूज करना है। तो हमने बाय वाले फाइल को सेलेक्ट करा और ओपन को क्लिक कर दिया। देखिए हमारी फाइल यहाँ पर आ गई। अब सबसे पहले मैं इस इमेज को या इस सब्जेक्ट को मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद से आपको फिल्टर में जाना है। फिल्टर में जाते ही देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे नीचे magic pro और जस्ट उसके ऊपर देखें इमेजोनिक portraiture यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। साथ ही साथ यहीं पर जब आप नॉइज के अंतर्गत आते हैं तो देखिए आपको मिलता है jpeg clean up. अब यहाँ पर मैं सिर्फ jpeg clean up को आपको यूज करके दिखा रहा हूँ। तो इमेज आपने सेलेक्ट करा था और यहाँ पर jpeg clean up को क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इसे क्लिक करते हैं तो jpeg clean up का एक छोटा सा यहाँ पे विंडो आ जाता है। अब यहाँ पर इमेज में कितना स्मूथनेस लगाना चाहते हैं तो डिफॉल्ट रूप में यहाँ पे 10 रहता है, उतना परसेंट यहाँ पर आप टाइप कर लीजिए जितना लगाना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैं 14 परसेंट लगाना चाहता हूँ, 14 करके ओके को मैंने क्लिक करा। जैसे ओके करेंगे देखेंगे इस इमेज में कुछ परिवर्तन हो चुका है। आप इसे जूम करके देख लें। एक बार आप इसका ओरिजिनल वर्जन देखेंगे तो देखिए ये हमारा पुराना वाला था और अभी हमने इस पर jpeg clean up लगा के आपको दिखाया था। चलिए एक बार और दिखाते हैं। फिल्टर में जाना है नॉइज में जाना है और जेपीजी क्लीनअप को क्लिक कर देना है। अभी हमने 14 लगाया था, चलिए इस बार हम 18 लगा के आपको दिखाते हैं। तो हमने 18 परसेंट किया और ओके को क्लिक करा। अभी देखेंगे इमेज पे कुछ परिवर्तन हुआ, देखेंगे ऑटोमेटिक ये इमेज थोड़ा सा क्लियर हो गया। अब और भी इस पे स्मूथनेस और क्लियरिटी चाहिए तो एडजस्टमेंट के अंतर्गत ब्राइटनेस और कंट्रास्ट में जाकर यहाँ से आप थोड़ा सा इसे घटा बढ़ा लें अपने अकॉर्डिंग, फिर इमेज की क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा फोटोशॉप 7.0 के अंतर्गत JPG clean up, magic pro और portraiture को कैसे इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों यदि ये सॉफ्टवेयर अगर जो चाहिए तो इसी वीडियो में आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम कमेंट में आपको आंसर करेंगे कि ये आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और इसे प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।